दोस्तों, आधार कार्ड को लेकर एक बड़ा अपडेट आ चुका है। अब आधार कार्ड में अपडेट करने से संबंधित एक नया नियम लागू कर दिया गया है। जहां साथियों, अगर आपका आधार कार्ड बना हुआ है, अगर आप अपने आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ, नेम या फिर जेंडर चेंज करना चाहते हैं तो अब आधार कार्ड में एक नया नियम लागू हो चुका है। दोस्तों, आधार कार्ड देश का सबसे पॉपुलर आईडी कार्ड है, यानी कि देश में सबसे ज्यादा बनाए जाने वाला अगर कोई आईडी कार्ड है तो वो आधार कार्ड है। देश में लगभग सभी व्यक्तियों के पास अपना आधार कार्ड बना हुआ है और आधार कार्ड को लेकर एक नया अपडेट जारी हो चुका है। दोस्तों, आधार कार्ड में अगर हमें नाम करेक्शन करना हो, डेट ऑफ बर्थ करेक्शन करना हो, तो हम घर बैठे ही आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजकर करेक्शन कर सकते थे। लेकिन अभी एक नया अपडेट लागू हो चुका है। अब हम अपने आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ चेंज करना हो या फिर आधार कार्ड में नाम करेक्शन करना हो तो ओटीपी से हम अपडेट नहीं कर सकते हैं, यानी कि अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा को अब हम ओटीपी के द्वारा चेंज नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये आधार कार्ड में बहुत बड़ा नियम लागू कर दिया गया है। अब हम ओटीपी के द्वारा अपना नाम करेक्शन नहीं कर सकते हैं, ना ही डेट ऑफ बर्थ करेक्शन कर सकते हैं। अगर किसी का जेंडर सही नहीं है आधार कार्ड में तो वो भी करेक्शन नहीं कर सकते हैं। आइए हम आपको सबसे पहले प्रूफ दिखाते हैं। यहाँ पर आपको माई आधार पोर्टल ओपन कर लेना है, लॉगिन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में अपने आधार नंबर टाइप कर देना है, कैप्चा कोड दर्ज कर देना है, लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी को टाइप करना है, वेरीफाई कर देना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। साथ ही दोस्तों, आधार कार्ड से जुड़ी हुई नई सर्विस भी शुरू की है, उसके बारे में भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। अगर आपका आधार कार्ड बना हुआ है तो आप इस वीडियो को पूरा देख के जाना। तो लॉगिन होने के बाद में डैशबोर्ड इस तरह से ओपन हो जाएगा। दोस्तों, हमारे आधार कार्ड से जुड़ी हुई जितनी भी सर्विस है जिनका फायदा हम ले सकते हैं वो सभी सर्विस यहाँ पर हमें मिल जाएगी। आधार कार्ड की एक नंबर सर्विस है जिसमें हम अपना आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ के लिए डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक। उसके बाद में अगर हमें अपना आधार कार्ड डाउनलोड करना हो तो डाउनलोड आधार पर क्लिक करके आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर अगर हमें अपना पीवीसी आधार कार्ड चाहिए तो पीवीसी आधार कार्ड का ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पर केवल हम अपने आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कर सकते हैं और कोई भी डिटेल अपने आधार कार्ड में अपडेट नहीं कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको जानना है कि आपके आधार कार्ड में कौन सा बैंक खाता जुड़ा हुआ है तो बैंक सीडिंग स्टेटस पर क्लिक करके हम अपने आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते का पता कर सकते हैं। वर्चुअल आईडी जनरेट कर सकते हैं, अपने आधार कार्ड का बायोमेट्रिक लॉक अनलॉक कर सकते हैं, हमारे आधार कार्ड को कहाँ कहाँ उपयोग लिया गया है ये भी हम यहाँ से हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। ऑफलाइन ई के वाई सी कर सकते हैं, पेमेंट हिस्ट्री चेक कर सकते हैं, यानी कि ये आधार कार्ड से जुड़ी हुई सभी सर्विस का फायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों, आधार कार्ड में डेमोग्राफिक्स डाटा सेल्फ अपडेट करने वाली सर्विस को बंद कर दिया गया, यानी कि अगर आप माई आधार के डैशबोर्ड में चेक करेंगे तो आपको डेमोग्राफिक्स डाटा वाली सर्विस नहीं मिलेगी। यहाँ पर हम अपने केवल आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कर सकते हैं।
एड्रेस अपडेट करने की कोई लिमिट नहीं है, हम जितनी बार चाहें उतनी बार अपने आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। लेकिन पहले स्वयं हम अपना नाम आधार कार्ड में करेक्शन कर सकते थे और डीओबी भी करेक्शन कर सकते थे, लेकिन अभी वर्तमान में इस सर्विस को बंद कर दिया गया है। हो सकता है कि यह सर्विस फिर से शुरू हो जाए, लेकिन वर्तमान में फिलहाल ये सर्विस बंद हो चुकी है। साथ ही दोस्तों, आधार कार्ड में एक और बड़ा अपडेट किया गया है। अब आधार कार्ड अगर आप डाउनलोड करते हैं, यानी कि ई आधार डाउनलोड करते हैं, तो उसमें साफ साफ लिखा हुआ मिलता है कि ये केवल एक पहचान का प्रमाण पत्र है, इसका उपयोग नागरिकता या फिर जन्म तिथि के लिए उपयोग में नहीं लिया जा सकता है। अर्थात हमारा आधार कार्ड है वो केवल एक आईडी प्रूफ है, न कि जन्म का प्रमाण पत्र है, ना ही नागरिकता का प्रमाण पत्र है। अगर आपको अपने आधार कार्ड में घर बैठे एड्रेस को अपडेट करना है तो यहाँ पर आपको एड्रेस अपडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में इस तरह से दो ऑप्शन मिलते हैं, अपडेट आधार ऑनलाइन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में प्रोसेस्ड टू अपडेट आधार पर क्लिक कर देना है तो अगला पेज ओपन हो जाएगा। यानी कि यहाँ से स्टार्ट होता है हमारे आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट करना। यहाँ से हम अपने आधार कार्ड में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं। तो साथियों, आधार कार्ड के नए नियम के अनुसार आधार कार्ड में हम अब घर बैठे यानी कि स्वयं अपना नाम और आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ करेक्शन नहीं कर सकते हैं। इसके लिए अपने नज़दीक आधार सेंटर पर जाना होगा। यहाँ पर हम केवल अपना एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। एड्रेस को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारा करंट डिटेल्स आ जाएगी और जो भी हम एड्रेस अपडेट करना चाहते हैं वो एड्रेस यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। एड्रेस अपडेट करने से संबंधित यहाँ से हमें एक दस्तावेज को अपलोड करना होगा, जैसे इंडियन पासपोर्ट, किसान फोटो पासबुक या फिर मनरेगा कार्ड यानी कि राशन कार्ड, ऐसा कोई आईडी कार्ड सर्टिफिकेट जिस पर एड्रेस दिया गया है या फिर बिजली का बिल, पानी का बिल जिस पर एड्रेस दिया गया है, वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर हमें स्कैन करके अपलोड करना होगा। नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में एड्रेस प्रीव्यू होगा और पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। तो हम यहाँ से घर बैठे अपने आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। अगर हमें अपने आधार कार्ड में फिंगर अपडेट करवाना हो, फोटो अपडेट करवाना हो, मोबाइल नंबर अपडेट करवाना हो, ईमेल आईडी अपडेट करवाना हो या फिर नाम को अपडेट करवाना हो, डेट ऑफ बर्थ को अपडेट करवाना हो, फादर नेम अपडेट करवाना हो, तो भुवन आधार सेंटर्स दिया गया है। यहाँ से आप आधार सेंटर की लोकेशन चेक कर सकते हैं और आधार सेंटर पर जाकर आप अपने आधार कार्ड को अपडेट करवा सकते हैं। आधार कार्ड को अपडेट करवाने का दूसरा तरीका है, गेट आधार में मिलता है बुक एंड अपॉइंटमेंट। इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो हम अपने आधार कार्ड को करेक्शन करवाना हो या फिर नया आधार कार्ड बनवाने के लिए यहाँ से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो फ्रेश आधार कार्ड बनवा सकते हैं, नाम अपडेट करवा सकते हैं, एड्रेस अपडेट करवा सकते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट करवा सकते हैं, ईमेल आईडी अपडेट करवा सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ अपडेट करवा सकते हैं, फोटो फिंगरप्रिंट भी अपडेट करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सिटी का नाम मिलता है, आपके नज़दीक जो भी सिटी है उस सिटी का यहाँ से नाम सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर देंगे। तो उसके बाद में दो नंबर पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, कैप्चा कोड दर्ज कर देना है, जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है, ओटीपी को वेरीफाई कर देना है और तो हमारा अपॉइंटमेंट है वो बुक हो जाएगा। साथ ही दोस्तों, अगर आपको नया आधार कार्ड बनाना है तो न्यू आधार पर क्लिक करके इस तरह से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, या फिर अगर आप आधार कार्ड की स्पेशल सर्विस जानना चाहते हैं अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके क्षेत्र में आधार कार्ड अपडेट करने का, करेक्शन करने का या फिर नया आधार कार्ड बनाने का कैंप कहाँ पर है, तो आपको क्लिक कर देना है कैंप सर्विस। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में यहाँ पर पिन कोड नंबर पूछे जाएंगे, तो अपने एरिया का जो भी पिन कोड नंबर है वो टाइप कर देना है। चेक अवेलेबिलिटी पर क्लिक कर देना है। जहां पर भी कैंप होगा उसकी डिटेल आ जाएगी कि कैंप कहां पर लगाया जा रहा है। तो दोस्तों अगर आपको आधार कार्ड में अपडेट करवाना है या फिर नया आधार कार्ड बनवाना है तो इस तरह से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि आधार कार्ड की फीस कितनी होती है। अगर आप नया आधार कार्ड बनवाते हैं तो बिल्कुल फ्री में बनता है, कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। साथ ही पाँच से लेकर सात साल तक के बच्चों के आधार कार्ड में बायोमेट्रिक अपडेट बिल्कुल फ्री में की जाती है। और सात साल से लेकर पंद्रह साल तक के बच्चों का अगर बायोमेट्रिक अपडेट करवाते हैं आधार कार्ड में तो सौ रुपये लिए जाते हैं। वहीं अगर पंद्रह से लेकर सत्रह साल तक के बच्चों का बायोमेट्रिक अपडेट करवाया जाता है तो बिल्कुल फ्री में अपडेट होता है। और सत्रह साल से ज़्यादा व्यक्ति का अगर बायोमेट्रिक अपडेट करवाया जाता है तो सौ रुपये चार्ज लिया जाता है। साथ ही अगर आधार कार्ड में नाम, date of birth, mobile number update करवाना हो तो पचास रुपये फीस निर्धारित है। अगर ई आधार डाउनलोड करना है, कलर प्रिंट निकलवाना है तो तीस रुपये फीस रखी गई है। अगर आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट अपडेट करवाना है तो पचास रुपये फीस निर्धारित की गई है। अब हम आपको बता दें कि आधार कार्ड से जुड़ी हुई कोई भी शिकायत करनी हो तो किस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट एंड सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में ग्रीवांस एंड फीडबैक पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको डिटेल भर देना है, बेसिक डिटेल ही भरना है, यानी कि नाम पूछा गया, मोबाइल नंबर पूछा गया, किस टाइप की ग्रीवांस है, ईमेल आईडी, आपके राज्य का नाम, और हम जो ये शिकायत फीडबैक देना चाह रहे हैं ये स्वयं के बारे में है या फिर अदर के बारे में है, तो यहाँ से सेल्फ या फिर अदर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में ग्रीवांस या फिर फीडबैक का टाइप दिया गया है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए अगर आधार कार्ड से जुड़ा हुआ कोई भी इश्यू आ रहा है तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर हमने नया आधार कार्ड बनाया लेकिन उसके लिए पैसे लिए गए तो ऑपरेटर या फिर एनरोलमेंट एजेंसी सेलेक्ट कर लेना है। अगला ऑप्शन है एंटर कैटेगरी टाइप, तो इसमें से हमें कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है। हमने यहाँ पर ऊपर सेलेक्ट किया है ऑपरेटर या फिर एनरोलमेंट एजेंसी, तो यहाँ पर एनरोलमेंट एजेंसी और ऑपरेटर से रिलेटेड जो भी कैटेगरी है वो सभी यहाँ पर आ जाएंगे। मान लीजिए हमने नया आधार कार्ड बनाया या फिर आधार कार्ड में हमने कोई अपडेट करवाया, ज़्यादा रुपए लिए गए या फिर नए आधार कार्ड बनाने के रुपए लिए गए, तो यहाँ से demand money for free service ये सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में यहाँ पर हमने जो भी आधार कार्ड बनवाया उसे स्कैन करके अपलोड कर देंगे, अपना मैसेज भी टाइप कर सकते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करके हम अपनी ग्रीवांस या फिर फीडबैक सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि वर्ष 2024 में आधार कार्ड में क्या नया नियम लागू किया गया, कौन से बड़े अपडेट जारी किए गए। तो दोस्तों नए नियम के अनुसार हम अपने आधार कार्ड में केवल अपना एड्रेस को ही अपडेट कर सकते हैं, बाकी डिटेल को अपडेट करवाने के लिए आधार सेंटर पर जाना होगा। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ नया सीखने को जानने को जरूर मिला होगा। ऐसे ही आपके लिए नए वीडियोस लेकर आते रहेंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।